आज मैं आपको जो उपाय बताने वाली हूँ वो काले धागे से संबंधित है। इसको बांधने से आपके जीवन में सुख समृद्धि आती है। सभी दुनिया की ऐसी चीज़ें जिसके बारे में आप बार-बार सोचते हैं और आपके कार्य नहीं बनते, तो ये कार्य धीरे-धीरे बनने लगते हैं। आपका मन एकाग्र होने लगता है। शनि दोषों को दूर करने के लिए और बुरी नज़र से बचने के लिए काले धागे से कई उपाय किए जाते हैं। इसे धारण करने के बहुत से फायदे भी माने गए हैं। इस धागे को आप गले में, बाजू में, कमर में, पैर में या कलाई में बांध सकते हैं। लाल किताब और ज्योतिष में काले धागे के कई उपाय ऐसे हैं जो अगर आप करेंगे तो आपके जीवन में बड़े-बड़े चेंजेस आ सकते हैं। आप लोग जानते हैं कि काला धागा जो है वो आपको शनि के प्रभाव से भी बचाता है और इसके साथ-साथ कई ऐसी नकारात्मक ऊर्जाओं के प्रभाव से भी बचाता है जो आपके आसपास हो सकती हैं। तो इसलिए काले धागे के ये उपाय आज जो मैं आपको बताऊंगी, आप ध्यान से सुनें, वीडियो को पूरा देखें ताकि आप इसकी पूरी जानकारी हासिल कर सकें। काला धागा व्यक्ति को बुरी नज़र से बचाने में बहुत ज़्यादा असीम शक्ति रखता है, इसलिए शनि ग्रह का संबंधित रंग माना जाता है। ये शनि काले रंग के कारक होते हैं। काला रंग यानी कि काला धागा पहनने से व्यक्ति की कुंडली में शनि ग्रह मजबूत होता है। इससे शनि ग्रह के दोषों से भी मुक्ति मिलती है। सेहत और स्वास्थ्य के लिए भी काले धागे को बहुत ही अच्छा माना जाता है। अगर किसी व्यक्ति के पेट में दर्द हो रहा हो तो ऐसे व्यक्ति को उसके पैरों में काला धागा बांधना चाहिए। अगर पैर के अंगूठे में काला धागा बांध लिया जाए तो पेट दर्द में आराम आ जाता है। पैर में काला धागा बांधने से ऐसा मानते हैं कि चोटें नहीं लगती, यानी कि किसी बच्चे को या किसी बड़े को भी बार-बार चोट लगती है तो इसका मतलब है कि उसका शनि या राहु पीड़ित है और ऐसे में अगर वो काला धागा बांध ले तो बार-बार चोटों का प्रभाव कम हो जाता है और चोटें लगनी ठीक हो जाती हैं। जिन व्यक्तियों की या बच्चों की रोग प्रतिरोधक क्षमताएं कम होती हैं, वो कमज़ोर होते हैं, तो ऐसे व्यक्तियों को भी अपने पैर पर काला धागा ज़रूर बांधना चाहिए। काला धागा बांधने से ऐसे लोगों की रोग प्रतिरोधक क्षमताएं बढ़ जाती हैं और उनको बीमारियों से लड़ने की शक्ति मिलने लगती है और धीरे-धीरे बीमारियां उन पर कोई प्रभाव नहीं छोड़ती, यानी कि बीमारियां पीछा ही छोड़ देती हैं। इस प्रकार से आप लोग भी अगर बार-बार बीमार होते हैं, अगर किसी तरह की मुश्किल में रहते हैं, डिप्रेशन में रहते हैं, परेशानी में रहते हैं, तो भी आपको काला धागा ज़रूर बांध लेना चाहिए। ऐसे में शनि मजबूत होता है और कहीं ना कहीं से जो आपके अंदर एक नकारात्मक शक्ति है वो निकल जाती है, तो आपको इसके लाभ ही मिलते हैं। काले धागे का प्रयोग और भी बहुत से कार्यों के लिए किया जाता है। जिस प्रकार से बुरी नज़र से बचना तो एक उपाय है ही, इसके साथ-साथ घर को बुरी नज़र से बचाना भी इसका एक बहुत उत्तम उपाय है। घर को अगर आप बुरी नज़र से बचाना चाहते हैं, आपके घर में रोज़ाना ऐसे लोग आते हैं जो आपके घर को बुरी नज़र से देखते हैं या आपके घर पर उनकी बुरी दृष्टि रहती है, तो ऐसे में काले धागे का प्रयोग आप कर सकते हैं।
इसके लिए काले धागे में नींबू और मिर्ची बांधकर घर के मुख्य दरवाजे पर आप लटका सकते हैं। काले धागे को बांध तो बहुत से लोग देते हैं, पर इसका नियम जो है वो उन्हें नहीं पता। काला धागा अक्सर शनिवार के दिन पहना जाता है और इसके लिए जब आप किसी व्यक्ति को पहनाएं तो रुद्र गायत्री मंत्र का जाप करके ही इसे पहनाना चाहिए। इससे लाभ उत्तम तरीके से मिलते हैं। अगर आप ऐसे ही किसी को भी काला धागा पहना देंगे तो उसका उसको लाभ नहीं मिलेगा। किसी पवित्र स्थान से लाया गया काला धागा और भी उत्तम लाभ देता है। इसलिए जहाँ से भी आप जाएं, जहाँ कहीं भी पवित्र स्थान पर जाएं, वहाँ से आप काला धागा खरीद कर ला सकते हैं और उसके बाद रुद्र गायत्री मंत्र का जप करके उसे पहन सकते हैं। ऐसा करने से विशेष तौर पर वो लाभ देगा और आपके जीवन में समस्याओं का अंत होगा। शनि आपसे खुश होंगे और शनि की जो भी नकारात्मक शक्तियां हैं वो आप पर कोई प्रभाव नहीं डालेंगी। विज्ञान की बात माने तो काले रंग को ऊर्जा को सोखने वाला माना जाता है, इसलिए ऐसी मान्यता है कि काला रंग बुरी नज़र के प्रभाव को सोख लेता है। इसलिए लोग इसे गले में भी पहनते हैं, हाथ में भी पहनते हैं और ये नकारात्मक शक्तियों को बिल्कुल ख़त्म कर देता है। इसी वजह से आपको भी ये कार्य ज़रूर करना है। अगर आप अपने जीवन में सकारात्मकता लाना चाहते हैं, अगर आप अपने जीवन में नकारात्मक ऊर्जाओं के प्रवाह को ख़त्म करना चाहते हैं तो काला धागा अवश्य बांधें। आप इसे पैर पर बांधें या आप हाथ की कलाई पर भी बांध सकते हैं, दोनों तरह से ये लाभ देगा। इसके साथ साथ एक और कार्य आप ज़रूर करें, जिसकी कुंडली में शनि ग्रह का प्रकोप हो उसे काला धागा ज़रूर पहनना चाहिए, उसे शनि के दोष नहीं लगते। जब भी व्यक्ति वैष्णो देवी की यात्रा करता है तो वैष्णो देवी के पास एक मंदिर है जिसे भैरव मंदिर कहा जाता है। वहाँ से काला धागा लाने से भैरव के प्रकोप से भी आपको मुक्ति मिलती है। भैरव बाबा आपकी सभी मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए आपकी मदद करते हैं और शनि के प्रकोपों से भी आपको बचाते हैं। ये स्वास्थ्य के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है और इसके साथ साथ जीवन में किसी भी प्रकार के प्रकोप से बचने के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है। तो इसलिए कभी भी आप यात्रा करें, वैष्णो देवी के दर्शन करें तो ऐसे में भैरव देव के मंदिर के पास जाकर वहाँ से काला धागा ज़रूर लेकर आएँ और इसे अपने शरीर पर बांधें। ये अभिमंत्रित किया कराया काला धागा आपके जीवन में बहुत सारी समस्याओं से आपको बचा लेगा और उस समय पर आपकी रक्षा होगी जब कोई भी आपके आसपास नहीं होगा। जीवन के उस समय में आप अपने आप को रक्षा सूत्र से बंधा हुआ पाएंगे, तो इसलिए आप इसे ज़रूर आजमा कर देखें। आपने कभी-कभी देखा होगा कि बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज़ भी अपने हाथ में काला धागा बांधते हैं और हमारे प्रधानमंत्री के हाथ में भी काला धागा बंधा हुआ है। तो ये इस बात का सबूत है कि काले धागे से कितने लाभ आपको मिल सकते हैं। तो आप भी इसे ज़रूर बांध कर देखें, इसके लाभ लेकर देखें।
काले रंग को पवित्रता का रंग भी कहा गया है, स्पिरिचुअलिटी का रंग भी कहा गया है, अध्यात्म का रंग भी कहा गया है। काले रंग में अगर गाय होती है तो उससे बहुत सारे उपाय किए जाते हैं, उसे कपिला गाय बोला जाता है। और शिव का रंग भी काला माना गया है, बहुत जगह पर आप शिवलिंग काले रंग का देखेंगे। शनि भगवान का रंग भी काला माना गया है। इसके साथ साथ काले कुत्ते की सेवा करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। तो काला रंग बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप अपने ग्रहों को बदलना चाहते हैं, उनकी चाल को बदलना चाहते हैं, शनि की चाल को बदलना चाहते हैं, तो काला रंग बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जा सकता है। चलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा उपाय बताने वाली हूँ जो आप मंगलवार या शनिवार के दिन काले धागे से करेंगे तो आपकी बहुत सी मनोकामनाएं पूरी हो सकती हैं। आप जो मनोकामना करेंगे वो अवश्य पूरी होगी। शनिवार या मंगलवार के दिन इस उपाय को करना है। आपने काला रेशमी धागा खरीदना है और मंदिर में जाना है। ऐसे मंदिर में जाएं जहां या तो आप भगवान हनुमान के सामने बैठेंगे या शनिदेव के सामने बैठेंगे। वहां पर जाकर आपने मंगलवार को अगर गए हैं तो हनुमान जी के आगे बैठकर अपनी समस्या बोलें और गांठ लगाते जाएं। जितनी आपकी समस्याएं हैं आप उतनी गांठें लगाएंगे, पर समस्याएं नौ या इससे कम होनी चाहिए। आप नौ से ज़्यादा समस्याएं नहीं बोलेंगे और ना ही नौ से ज़्यादा गांठें लगाएंगे। मान लीजिए आपको विवाह संबंधी दिक्कत है तो आप एक गांठ लगाकर अपनी समस्या हनुमान जी से बोल देंगे। अगर आपको संतान से संबंधित कोई दिक्कत है और इसके साथ साथ धन की भी दिक्कत है तो आप दो समस्याएं बोलकर दो गांठें लगाएंगे। जितनी आपकी समस्याएं हैं आप उतनी गांठें लगाएंगे। हनुमान जी के मंत्र का, किसी मंत्र का जाप करें या आप हनुमान चालीसा का जाप कर लें वहां बैठकर, और उसके बाद आप घर आ जाएं और आकर इस धागे को बांध लें। ऐसा करने से आपकी समस्याओं का समाधान धीरे-धीरे हो जाएगा। हनुमान जी आपकी समस्याओं का समाधान कर देंगे। अगर आप इस उपाय को शनिवार के दिन कर रहे हैं तो शनि भगवान का नाम लें, शनि चालीसा का पाठ करें और शनि भगवान से अपनी समस्याओं को कहें, तो इस प्रकार से वो भी आपकी समस्याओं का समाधान करेंगे। तो ये उपाय दोनों ही तरीके से कारगर साबित होगा। जितनी आपकी समस्याएं हैं उतनी गांठें लगाकर आपने काला धागा शरीर पर बांध लेना है और जब वो समस्याएं ख़त्म हो जाएं तब ये काला धागा आप उतार दें और उसके बाद जब कभी फिर ज़रूरत पड़े तो ये उपाय आप दोहरा भी सकते हैं। तो इस प्रकार से काले धागे का ये उपाय आप भी आजमा कर देखें, आपकी सभी मनोकामनाओं की पूर्ति अवश्य होगी। आज के लिए इतना ही। आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि ऐसे ही और वीडियोस और totke और उपायों के बारे में आप जान सकें और इसी प्रकार से आप अपने जीवन को सुखद और संपन्न कर पाएँ। आज के लिए इतना ही। मिलती हूँ अगली वीडियो में अगले विषय के साथ। तब तक के लिए आपका धन्यवाद।